जनता की अदालत में जब नेता जाते हैं तो उनसे सवाल किए जाते हैं, लेकिन आज इस जनता की अदालत में हम जनता से ही सवाल कर रहे हैं कि उनके क्या है ज्वलंत मुद्दे। जनपद chandauli हो, mughal sarai या अब जिसका नाम Deen Dayal Upadhyay Nagar है, उनके मुद्दे क्या होंगे। लेकिन शुरुआत करेंगे कवि रोहित पांडे से। क्या लिखा है आपने ज्वलंत मुद्दों पर, सुनाइए आप।
लगा कर आग नफरत का तमाशा तुमने देखा है, लगा कर आग नफरत का तमाशा तुमने देखा है, जले हैं आशियां कितने ये मंजर हमने देखा है, तेरी गंदी राजनीति के कारण, तेरी गंदी राजनीति के कारण किसानों को फंदे से लटकते हमने देखा है, किसानों को फंदे से लटकते हमने देखा है।
रोहित, कितना बड़ा मुद्दा आपके लिए इस बार होगा, कौन सा और क्यों?
देखिए, जब से ये किसान आंदोलन चल रहा है और बहुत से परिवार अनाथ हो गए, तो ये बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा इस चुनाव में। इसको लेकर हम बहुत सारी बातें निकल के सामने आएंगे।
बातें भी सामने आएंगी और बातें लोगों से भी करते हैं कि इस बार क्या मुद्दा होगा, आपके लिए क्या मुद्दा है, किस मुद्दे पर वोट करेंगे सोचकर।
हमारा मुद्दा होगा ज़मीन का। जो हम जब घर से पैदल निकलते हैं और जब बाइक से जाते हैं पेट्रोल पंप पर, तो जब हम देखते हैं कि पेट्रोल पंप पर ये महंगाई की मार और जनता त्रस्त है, और जब रोड पे चलते हैं तो यही भाजपा के लोगों ने वादा किया था कि हम गड्ढा मुक्त कर देंगे। पंद्रह जून तक का इन्होंने आदेश दिया था कि पंद्रह सरकार बनने के बाद पंद्रह जून तक इन्होंने गड्ढा मुक्त, लेकिन आज तक कई पंद्रह जून बीत चुके हैं, आज तक कोई गड्ढा मुक्त नहीं हुआ। गैस का दाम देख लीजिए, पेट्रोल का दाम देख लीजिए, सरसों का तेल जो सबसे बड़ा मुद्दा है, जो आम जनमानस, जो गरीब जनता जो सरसों का तेल खाती है, उसका महंगाई का रेट देख लीजिए।
आपका क्या मुद्दा होगा इस बार?
मैडम, सबसे बड़ा मुद्दा तो बेरोजगारी है। जो हमारे देश प्रदेश के युवा हैं वो तीन चार साल से उनके पास कोई नौकरी नहीं है। हर जगह कोरोना के कारण पूरा ठप था सिस्टम और उनकी उम्र बीती जा रही है, उनके पास रोजगार नहीं। सबसे बड़ा मुद्दा रोजगारी होना चाहिए।
आपके लिए क्या मुद्दा?
वो रोजगार ही हमारा मुद्दा है और डीजल पेट्रोल।
आपके लिए?
रोजगार और डीजल पेट्रोल हमारा मुद्दा है।
कोरोना के कारण बढ़ी हुई महंगाई, ये मूल मुद्दा है जिसके आधार पर हम लोग इस बार वोट करने वाले हैं।
आपके लिए क्या मुद्दा होगा?
मेरे लिए भी वही मुद्दा है, कोरोना।
मेरे लिए मुद्दा मैडम महंगाई है और यहाँ जो यूपी में सबसे ज़्यादा बिजली का रेट है, पर यूनिट सबसे ज़्यादा बिजली का रेट यूपी में लिया जाता है और ये झूठ और फरेबों की सरकार है और सब जगह रोड गड्ढा युक्त है, कहीं गड्ढा मुक्त रोड नहीं मिलेगी आपको।
क्या मुद्दा होगा आपका इस बार?
हमारा मुद्दा होगा बेरोजगारी, हमारा मुद्दा होगा शिक्षा, हमारा मुद्दा होगा कानून व्यवस्था। कानून व्यवस्था इनकी ध्वस्त हो गई है, महिलाएं रोड पर नहीं चल पा रही हैं, महिलाओं के साथ रेप हो रहा है। ये हमारी माननीय प्रियंका जी का मुद्दा होगा।
आपका मुद्दा क्या होगा? वोटर, बतौर वोटर क्या मुद्दा है?
महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा है और बेरोजगारी, नौजवान को नौकरी नहीं मिल रहा है नौजवान रोड पर डिग्रियाँ लेकर घूम रहा है, लेकिन कोई नौकरी मिलने की।
नौकरी नहीं है, मुद्दा ये बहुत बड़ा है। आपके लिए क्या मुद्दा होगा?
इस ज़िले का मेन मुद्दा है शिक्षा, स्वास्थ्य। ना कोई बढ़िया हॉस्पिटल है, ना बढ़िया ज़िले में एक भी कोई कॉलेज नहीं है। एक डिग्री कॉलेज के अलावा कोई कॉलेज नहीं है। और दो करोड़ लोगों का हर साल जो रोज़गार देने का वादा किए थे, फेल उस पर हैं। और आज जो mughal sarai में लेबर छः सात हज़ार महीने पे काम करता है, उसके घर का बजट ही महीने में छः सात हज़ार हो गया है। अगर उसके घर में तत्काल कोई बीमार होता है तो सोच लीजिए उसके पास दस पाँच हज़ार रुपया नहीं कि दवा बीरो कराए। आज महँगाई उतना चरम सीमा पे आगे जा चुकी है।
मुद्दा महँगाई सबसे बड़ा रहता है, लोग क्यों परेशान है? क्या मुद्दा होगा इस बार आपके वोट?
यहाँ अधिकारी बेलगाम है, जनता की कोई सुनने वाला नहीं। सबसे बड़ी चीज़ लूट खसोट में लगे हुए हैं, सरकारी ज़मीनें तक बेच खा रहे हैं, यहाँ सब परेशान हैं।
आपके लिए मुद्दा क्या होगा इस बार वोट?
वही जो सरसों का तेल खरीद रहा है उसको खुद पता है कि कितना बड़ा मुद्दा है देश के अंदर। देश के अंदर महँगाई चरम सीमा पर है। नौजवान बेरोजगार।
तेल देखिए, तेल की दार देखिए, इस बार आपका क्या मुद्दा होगा?
मुद्दा विकास होगा, बेरोजगारी होगी, रो गड्ढा मुक्त विकास करने का वादा, स्वास्थ्य की व्यवस्था जो सरकार देगी उसके पक्ष में मतदाता।
मैडम मैं मत, मैं मतदाता के तौर पर अकरम अली, मैं गंगा की कसम, जमुना की कसम, ये ताना बाना बदलेगा, कुछ आप बदले कुछ हम बदले तो ये गंदी और ये घटिया सरकार बदलेगी।
मतदाता बतौर क्या मुद्दा है आप?
उसी के साथ हम सबसे पहले जहां हम खड़े हैं, आप इस रेलवे स्टेशन को देख लीजिए, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी नाम रख दिया गया, बोर्ड बदलने से कोई विकास नहीं होना है और हमको विकास के मुद्दे पर काम करना है। यहाँ पाँच रुपया का रेलवे स्टेशन का टिकट मिलता था, यही भारतीय जनता पार्टी पचास रुपया का रेलवे स्टेशन टिकट दे रही है। और इनके पास कोई काम नहीं है, न कोई मॉडल है, सिर्फ चोर बाजारी है। और पंद्रह लाख का जो झूठा वादा था, आज जनता खोज रही है कि पंद्रह हजार, पंद्रह लाख जो गए थे स्विस बैंक में खोजने, वो बैंक कहाँ है? अब बताओ हम पंद्रह लाख मिलेगा कब?
पांच रुपए की टिकट पचास रुपए हो गई है, क्या है मुद्दा आपका इस बार वोटिंग का?
इस बार का मुद्दा हमारा विकासवाद का होगा, महिलाओं की सुरक्षा का होगा। और दूसरी चीज़ ये कि विकासवाद जो इतनी पूर्व की सरकारों में लोग ये बिजली की बात करते हैं, बिजली मुझे लगता है कि 24 घंटे मिल रही है इस सरकार में, और मैं यहाँ का मतदाता हूँ, 24 घंटे बिजली मिल रही है। मुझे लगता है कि इन लोग की सरकार आएगी तो 48 घंटे मिलेगी, 24 घंटे को ये लोग 48 घंटे कर देंगे। और महिलाओं की सुरक्षा के लिए माननीय सरकार के जो भी उच्च स्तरीय मंत्री हैं, उन्होंने 108 नंबर, 112 नंबर की जो सुविधाएं दी हैं, आज के डेट में महिलाएं सुरक्षित होकर के रात में बाहर निकल सकती हैं।
मुद्दा क्या?
मैडम यहाँ का मुद्दा बेरोजगारी है, महँगाई है, शिक्षा का कोई व्यवस्था नहीं है, कोई साधन आपके स्वास्थ्य के नहीं है, किसानों के साथ अव्यवस्था है। और मैडम हमारे साथी ने कहा था कि सरकार में 24 घंटे बिजली मिल रहा है। साथी से आप पूछिए कि क्या एक वाट भी बिजली इनकी सरकार ने बनाया है?
मुद्दा की बात कर रहे हैं, आपके वोट के क्या मुद्दे होंगे, आपकी वोट के क्या मुद्दे होंगे?
मैडम mughal sarai में विधानसभा में कोई ऐसा जगह नहीं है कि अगर कोई मेहमान मेरा बाहर से आ जाए तो उसे घुमाए फिराए बैठाए कहीं ले जाकर।
कोई यहाँ रंगमंच आज तक पच्चीस पैंतीस साल से मांग हो रहा है, लड़ाई चल रहा है, तीन तीन भाजपा के चेयरमैन हुए, लेकिन इसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई।
क्या मुद्दा है आपका?
मैडम रोटी, रोज़गार, शिक्षा ये और इंडस्ट्री ये सुलभ होना चाहिए। और दो चीज़ और कहना चाहेंगे, जैसे ये सरकार नाम बदल रही है तो स्टेशन का नाम लाल बहादुर शास्त्री के नाम पे होना चाहिए और chandauli जनपद का नाम पंडित कमलापति त्रिपाठी के नाम पे होना।
अब और दो नाम बदलने की तैयारी, इस पर वोट करेंगे आप, क्या आपका मुद्दा होगा?
हमारा मुद्दा ये कि भाजपा सरकार बोली थी सबका साथ सबका विकास, इतना बढ़िया विकास वो कर दी है कि अगर आप जिस हाल में हैं, यहाँ से कोई भी जिस हाल में है, सही से मोटरसाइकिल से या गाड़ी से शीशा खोल करके chandauli नहीं जा सकता। ये पहला विकास इनका है। दूसरा विकास गरीबों के लिए, गरीबों के लिए जो विकास है वो आप देख रहे हैं कि पाँच रुपया का टिकट पचास रुपया का हो गया। बाहर से लोग पढ़ लिख करके आ रहे हैं तो वो बताया जा रहा है कि पकौड़ा तल लीजिए, काम चले, इससे नहीं चलेगा। सिलेंडर आपने दिया, जो सिलेंडर साढ़े चार सौ का था वो ग्यारह सौ को हो गया, एक हज़ार को हो गया।
मुद्दा क्या होगा आपका? वो
भाजपा का अगला हमारा अपना व्यक्तिगत एक सुझाव है कि एक आम मतदाता के नाते हम आगे की अब सोचेंगे, महिला का सुरक्षा, दूसरा खेत खेल कूद और ऑडिटोरियम को भी बढ़ावा देना और रोजगार, ये हमारा प्रथम मुद्दा होगा अब आगे के लिए।
मुद्दा होगा आगे के लिए, लेकिन जनता है, पब्लिक है, सब जानती है और वही बताएगी कि आने वाले दिनों में कौन बैठेगा सत्ता पर। कैमरा पर्सन सूरज पांडे के साथ Manogya Loiwal, Deen Dayal Upadhyay Nagar, ABP news.
ABP news आपको रखे आगे।